सनी दियोल की आक्शन फिल्म में हुई मुक्काबास स्टार विनीद कुमार सिंग की एंट्री शेर किया पहला लुक अभी नेगा विनीद कुमार सिंग एक के बाद एक प्रजेक्स साइन कर रहे हैं मुक्काबास आक्टर ने SDGM एक मल्ती लिंगुल आन इंडिया फिल्म साइन की है जिसका पोस्टर उन्होंने अपने जनमदन के अफसर पर अपने सोशल मीडिया पर साज़ा किया जिसमें सनी दियोल मुक्य भमका में होंगे मैथरी मुवी मेकर्स और पीपल मीडिया फाक्टरी द्वारा निर्मित ये फिल्म सनी दियोल के साथ विनीत का पहला प्रोजेक्ट है रिपोर्ट के मताबिक बड़े बज़ट वाली इस फिल्म को देश की सबसे बड़ी अक्शन फिल्म बताया जा रहा है और इसका डिरेक्शन गोपी चनमलने नहीं करेंगे फिल्म से जुडी हुई बागी दीटेल्स अभी तक सामने नहीं आई है वनीत कुमार ने अफिशली अपना वो पोस्टर अपने सोचल मीडिया पर साज़ा किया था और उन्होंने एक कैप्शन दिया था आपको बता देते हैं दोस्तों ये फिल्म जो इस साल जून में फ्लोर पर गई थी माइटरी मूवी मेकर्स और पीपल मीडिया फैक्टरी की प्रभाशली ट्रैक रिकॉर्ड की वज़़ से लोगों को इस फिल्म का काफी इंतजार है जो काफी सफल वेंचर के पीछे रहे हैं आक्शन ने पहले से ही काफी उद्सक्ता पैदा कर दी है क्योंकि फान से देखने के लिए बेस सब्री से इंतजार कर रहे हैं कि जनी दियोल और रंगबास अबिनेता टेबल पर क्या नया लेकर आएंगे प्रडाक्शन से जुड़ी करीवी सूत्रों ने एक मनरंजक कहानी का संकेट दिया है जिसमें दोनों ही आक्टर्स चालेंजिंग और अट्राक्ट अफ तिर्दारों में दिखाई देंगे इसे पहले मेकर्स ने फिल्म का हिस्सा बनने के लिए रंदीब हुड़ा की भी घोशना की थी तो अब ऑफिशली मेकर्स दे तीन अक्टर्स जो हैं उनको वेलकम कर लिया है सबसे पहले तो रंदीब हुड़ा है फिर सयामी खेर है और अब विनी कुमार सिंग है अब दोस्तो इस फिल्म का सभी बेस सब्दी से इंतजार कर रहे हैं इसी साल ने उफिशली अपनी इस फिल्म का अनाउंसमेंट किया था और अब थीदे देरे करके कास्ट रिवील्स भी हो रहे हैं फिल्म की शूटिंग वैसे चालू है अब SDGM को लेकर दोस्तो आपका क्या कहना है आपके क्या राय है अपनी राय कॉमेंट में ज़र बताएगा विडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो से लाइक करें सब्सक्राइब करें हो प्लीज विल आइकन दबारे धन्यवाद दोस्तो